Hey guys, welcome back. तो आज के वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि XRP, रिपल और SEC को लेके रिसेंट क्या डेवलपमेंट यहाँ पर हुए हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करेंगे कि SEC है क्या, तो SEC का फुल फॉर्म है सिक्योरिटीज़ एंड एक्सचेंज कमीशन। ये यूएस के अंदर बेस्ड एक, एक डिपार्टमेंट है, जैसे इंडिया के अंदर सेबी है वैसे ही यहाँ पर SEC है, जिसको यहाँ पर फॉर्म किया था 1933 के अंदर, जब यूएस के अंदर हमको ग्रेट डिप्रेशन यहाँ पर देखने को मिला था 1929 के अराउंड, और उसके बाद इन 1933 में इसको इस्टेब्लिश किया था। ये एक फेडरल गवर्नमेंट एजेंसी है जिसका बेसिकली यहाँ पर काम ये रहता है कि ये प्रोटेक्ट करें यहाँ पर इन्वेस्टर्स को अगेंस्ट फ्रॉड्स या कोई भी मैनिपुलेशन की प्रैक्टिस अगर मार्केट के अंदर यहाँ पर होती है, मतलब एक मेंटेन करें कि एक फेयर मार्केट जो है जब ट्रेडिंग की बात आती है यहाँ पर कंपनीज वगैरह कुछ गड़बड़ जो है यहाँ पर नहीं करें, जो ग्रेट डिप्रेशन के टाइम पे यहाँ पर कहीं ना कहीं देखने को मिली थी। अब यहीं पर नेक्स्ट मूविंग ऑन हम बात करते हैं कि रिपल और XRP यहाँ पर क्या है। तो रिपल यहाँ पर जो है एक blockchain based digital payment company है, जिन्होंने बेसिकली यहाँ पर XRP टोकन को इनिशियली लॉन्च किया था। एंड XRP अगर आप देखेंगे वैसे तो डिसेंट्रलाइज्ड एक crypto जो है यहाँ पर होना चाहिए, जहाँ पर कोई भी गवर्नमेंट या सिंगल एंटिटी जो है उसको यहाँ पर कंट्रोल नहीं करे, सॉर्ट ऑफ लाइक bitcoin या फिर इथीरियम। लेकिन अगर आप देखेंगे XRP के जो टोकन है बहुत अनइवनली डिस्ट्रीब्यूटेड है, जहाँ पर मेजॉरिटी टोकन की जो सप्लाई है वो खुद यहाँ पर रिपल होल्ड करते हैं। यहाँ पर हमेशा एक क्वेश्चन रहा है XRP और रिपल को लेके कि टोकन जो है इतना ज़्यादा डिसेंट्रलाइज नहीं है, इनफैक्ट इसके नोड्स भी जो हैं वो इतने ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है जिस तरह से bitcoin या इथीरियम के अंदर यहाँ पर है। अब अगर आप देखोगे दिसंबर 2020 को SEC ने यहाँ पर रिपल को सू कर दिया, जहाँ पर उन्होंने ये बोला कि XRP यहाँ पर एक अनरजिस्टर्ड सिक्योरिटीज़ है जिसको यहाँ पर रिपल सेल कर रहे थे। अब जैसे ये news सामने निकल के आई तो XRP टोकन के अंदर भी हमको 50% डंप जो है देखने को मिला। SEC का यहाँ पर बोलना यह था कि 1933 के सिक्योरिटीज़ एक्ट के अकॉर्डिंग XRP यहाँ पर एक सिक्योरिटी है एंड रिपल जो है यहाँ पर इशू कर रहे थे XRP को, और उन्होंने यहाँ पर around 1.3 billion dollars worth of XRP जो है मार्केट के अंदर सेल किए। तो ये एक इन अ वे यहाँ पर सिक्योरिटी बन जाता है। अगर आपको नहीं पता है तो सिक्योरिटी एक फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट होता है जिसके अंदर अगर आप देखोगे, आ, अगर कोई भी ऐसी चीज़ है जिसको आप सेल कर रहे हो जिसके अंदर इन्वेस्टमेंट हो रहा है यहाँ पर लोगों का, और साथ में एक कोई कॉमन एंटरप्राइज है जो उसको यहाँ पर कंट्रोल कर रही है, एंड उस इन्वेस्टमेंट के अंदर लोग जो हैं या इन्वेस्टर्स जो है उनको किसी तरह से यहाँ पर आ, ये फील होता है कि यहाँ पर वो इन्वेस्टमेंट के अंदर कुछ पैसे यहाँ पर कमा सकते हैं एंड मतलब प्रॉफिट की कहीं ना कहीं यहाँ पर एक्सपेक्टेशन हो, तो ये हाउई टेस्ट के अकॉर्डिंग इसको सिक्योरिटी यहाँ पर माना जाता है। तो ये कुछ फैक्टर्स है वो देखते हैं कि यहाँ पर कोई कंपनी है क्या किसी चीज़ को, इंस्ट्रूमेंट को यहाँ पर कंट्रोल कर रही है, क्या उन्होंने मार्केट में उसको सेल किया किसी price के लिए, और क्या उस कंपनी के बेसिस पे वो जो चीज़ें करते हैं उस पर price पे इम्पैक्ट पड़ता है कि नहीं पड़ता है, और प्लस जब वो ऑफर किया गया था तो क्या ये एक्सपेक्टेशन दी थी कि अगर आप बाय करोगे तो और आप प्रॉफिट यहाँ पर बना सकते हो। तो ये हाउई टेस्ट में वो कैलकुलेट करते हैं, जिसके अकॉर्डिंग उनका बोलना ये कि हमारे हाउई टेस्ट के अकॉर्डिंग XRP यहाँ पर सिक्योरिटीज़ के अंदर आता है। साथ में उन्होंने ये भी सू किया था कि यहाँ पर जो फाउंडर्स हैं रिपल के, आ, उन्होंने भी काफ़ी हैवी जो XRP टोकन्स हैं मार्केट के अंदर यहाँ पर डंप किए हैं। अब यहाँ पर आप एक तरफ देखोगे तो SEC है जो ऑब्वियसली यहाँ पर बिलीव करते हैं कि XRP यहाँ पर सिक्योरिटी है, लेकिन on the other side Ripple और XRP सपोर्टर्स जो है उनका ये मानना है कि XRP यहाँ पर सिक्योरिटीज़ नहीं है एंड हाउई टेस्ट के अकॉर्डिंग भी वो यहाँ पर सिक्योरिटी नहीं बनता है। एंड इसी कारण यहाँ पर जो लॉसूट SEC ने फाइल किया उसी के अगेंस्ट में इन्होंने यहाँ पर लॉसूट फाइल किया। तो एक ये क्विक रिकैप था, अगर आप नहीं अपडेटेड हो इस पूरे सिचुएशन के बारे में तो आई होप इससे आपको एक आइडिया मिल गया है। बाकी हमने यहाँ पर XRP और SEC का क्या केस चल रहा है, क्या उसकी प्रोग्रेस है, उसको लेके पहले भी काफ़ी सारे वीडियोस बना रखे हैं, तो आप उनको डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं अगर आप और इसके बारे में जानना चाहते हैं। लेकिन अभी करंट जो सिचुएशन है, ये पूरी जो बैटल चल रही है, इस पर यहाँ पर चल क्या रहा है, इस लॉसूट का नया प्रोग्रेस हुआ क्या है। अगर आप देखो कि ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर को स्टुअर्ट एल्डोरॉडी जो जनरल काउंसिल हैं रिपल के, उन्होंने यहाँ पर एक नई news जो है वो यहाँ पर पब्लिश करी, जहाँ पर उन्होंने ये बोला कि फाइनली यहाँ पर रिपल को हिनमन डॉक्यूमेंट्स जो है वो यहाँ पर मिल चुके हैं। अगर आपको नहीं पता है हिनमन डॉक्यूमेंट्स है क्या, तो ये बेसिकली इंटरनल ईमेल्स हैं जहाँ पर SEC के फॉर्मर डायरेक्टर विलियम हिनमन, उनकी स्पीच थी जहाँ पर उन्होंने ये बोला था कि वो bitcoin और इथीरियम को यहाँ पर एज अ सिक्योरिटी नहीं देखते हैं। और मेन फोकस यहाँ पर रिपल का ये है, क्योंकि अगर आप bitcoin को देखोगे तो bitcoin की कभी सेल नहीं हुई, लेकिन अगर आप इथीरियम देखोगे तो इथीरियम ने यहाँ पर अपना आईसीओ किया था और टोकन को सेल किया था। तो अगर इथीरियम को यहाँ पर वो सिक्योरिटी नहीं मानते हैं तो यहाँ पर XRP जो है उसको कैसे वो सिक्योरिटी यहाँ पर मान सकते हैं। और इसी कारण से रिपल का यहाँ पर ये मानना है कि ये हिनमन डॉक्यूमेंट्स काफ़ी क्रूशियल रोल यहाँ पर प्ले करेंगे जब यहाँ पर रिपल और SEC के लॉसूट की बात यहाँ पर आती है। और जब ये news पब्लिश हुई कि हिनमन डॉक्यूमेंट्स रिपल को मिल चुके हैं, तो उसके बाद यहाँ पर ब्रैड गार्लिंगहाउस जो अभी करंटली सीईओ हैं रिपल लैब्स के, उन्होंने भी ट्वीट किया जहाँ पर उन्होंने ये चीज़ बोला कि SEC ये चाहती है कि वो आपको ऐसा लगे कि वो केयर करती है यहाँ पर लोगों के बारे में, ट्रांसपेरेंसी के बारे में, डिस्क्लोजर के बारे में, क्लैरिटी के बारे में, लेकिन उनको आप बिल्कुल बिलीव मत करो। अभी हमारे पास डॉक्यूमेंट्स आ गए हैं एंड इवेंचुअली जब ये ट्रुथ जो है सामने निकल के आएगा तो आप मतलब एकदम शॉक में चले जाओगे, इट इज़ वेरी शेमफुल। तो इतनी स्ट्रॉन्ग जो ट्वीट है उन्होंने यहाँ पर डाला है, तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन है उन ईमेल्स के अंदर जो अभी वो डिस्क्लोज नहीं कर सकते, लेकिन इवेंचुअली वो बाहर आएगी एंड जब आएगी he is saying that it is going to shock everyone. अब ये पूरे सिनेरियो के बाद यहाँ पर SEC के जो चेयरमैन हैं गैरी गेंसलर, उनकी तरफ से अभी तक पब्लिकली कोई कमेंट जो है यहाँ पर आया नहीं है, लेकिन अब देखते हैं कि ये हिनमन डॉक्यूमेंट्स आने के बाद आगे SEC और रिपल का जो केस है इसमें किस तरह से चीज़ें प्रोग्रेस करती है, क्योंकि यहाँ पर जो भी चीज़ सामने निकल के आती हैं वो बाकी crypto जिनको सिक्योरिटीज़ कंसिडर किया जाता है उनके लिए भी एक तरह से फाउंडेशन या काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं यहाँ पर क्लियर कर सकती हैं।
जो भी होता है इस केस के अंदर आगे हम आपको डेफिनेटली यहाँ पर अपडेटेड रखेंगे। एंड अगर आपको आज का ये वीडियो जो है ये अच्छा लगा है तो please do like, do subscribe. बाकी आपके क्या व्यू पॉइंट्स हैं यहाँ पर एसईसी और रिपल का जो पूरा ये केस यहाँ पर चल रहा है, what do you think about XRP, आप डेफिनेटली कमेंट्स में डाल के जरूर बताना। बाकी मिलेंगे हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye and take care, bye bye.